मध्य प्रदेश में एक रेलवे अधिकारी और कर्मचारी के लाखों की रेल पटरियों को बेचने का मामला सामने आया है। मामला बुरहानपुर जिले का है, जहां रेलवे के सेक्शन इंजीनियर और टैकमैन ने बयालीस टन स्क्रैप बिना टेंडर के बेच दिया। बेचे गए स्क्रैप की कीमत करीब 25 लाख रुपए बताई जा रही है। इसकी जांच के लिए मध्य रेलवे मुंबई के आरपीएफ आईजी अजय सदानी बुरहानपुर पहुंचे। उन्होंने मामले की बारीकी से जांच की। दरअसल 7 अक्टूबर को senior section engineer Harendra Kumar और टैकमैन भरत कुमार ने करीब 42 टन लोहे से बनी रेलवे की पटरी को बिना टेंडर के महाराष्ट्र के नागपुर की एक फर्म को बेच दिया। लोहा पकड़ा गया तब आरपीएफ क्राइम ब्रांच भूसवाल हरकत में आई। उन्होंने आरपीएफ की मदद से आरोपी senior section engineer Harendra Kumar, trackman Bharat Kumar सहित तीन खरीदार को गिरफ्तार किया है। पांचों आरोपियों को 17 अक्टूबर तक रिमांड पर लिया है। आरपीएफ आईजी सदानी ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है, किसी भी आरोपी को बख्शा नहीं जाएगा।
नहीं, अभी इन्वेस्टिगेशन पे है।
जी।
कुछ माल रिकवर हुआ है। हम लोग जांच कर रहे हैं कि सिस्टम में क्या कमी है और जितने लोग भी इन्वॉल्व होंगे किसी को नहीं छोड़ा जाएगा।
जी। जी।
Will ensure अभी तक जितना भी केस हुआ है उसमें आरपीएफ ने प्रोएक्टिवली इसको सॉल्व किया है।
और जी।
अभी तक कहीं भी कोई आरपीएफ की जिम्मेदारी नहीं है। जो गड़बड़ी जिसकी भी जिम्मेदारी होगी कोई बचेगा नहीं।